2012 से भगवान को मानना बंद कर दिया था। शैतान की तरफ अट्रैक्ट बहुत हो गया, शैतानी हरकतें करता, नशे करता, ये करता था, वो करता। भगवान ने जो जोत जगाई थी मेरे अंदर भक्ति की परमेश्वर के लिए, वो थी। गुरु नानक देव जी ने तो बचा लिया मेरे को, मैं तो मरने वाला था।
सभी को प्रणाम दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। दोस्तों अभी एक इंटरव्यू या फिर एक podcast आया है हनी सिंह का अपने रणवीर भाई के साथ। दोस्तों इस podcast के बारे में बात करेंगे। पर्सनली दोस्तों जी मेरे को बहुत बहुत अच्छा लगा है ना। पहली बार दोस्तों मैं हनी सिंह के ऊपर या फिर किसी सिंगर के ऊपर या फिर किसी बॉलीवुड स्टार के ऊपर बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ दोस्तों उसके बारे में बताता हूँ। ये podcast दोस्तों या फिर ये इंटरव्यू बहुत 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 ज़्यादा स्पिरिचुअल कैसे है, हम इससे क्या सीख सकते हैं या फिर हम हनी सिंह की लाइफ से क्या सीख-। देखिए दोस्तों मैं पहले बोल रहा हूँ कि मुझे हनी सिंह के गानों से कोई लेना देना नहीं है, ना ही मैं उसके गाने सुनता हूँ, तो मैं उससे कोई राग द्वेष भी नहीं है, है ना। एक बार उन उसके गानों को साइड रखकर, उसका जो ये वाला हिस्सा उसको साइड में रखकर हम एज ए इंसान उनको देख। हम सब जानते हैं दोस्तों जब जिस समय था ना 2013, 14, 15 हनी सिंह बिल्कुल पीक पे थे। बीच में आप सबने देखा कि वो शायद कहीं चले गए 5-7 साल के लिए। क्या हुआ था दोस्तों इन सालों में उन, उनके साथ? बहुत ही दोस्तों एक साइकोलॉजिकल डिसीज से गुजर रहे थे, कुछ बाइपोलर डिसऑर्डर बोलते हैं दोस्तों इसको साइकोलॉजी में, उससे वो आ, सफ़र कर रहे थे। दोस्तों अब मेन बात है कि इस podcast में ऐसा क्या है कि मैं इसके ऊपर बोल रहा हूँ। इस podcast में ना दोस्तों एक बड़ा ही स्पिरिचुअल podcast मैंने शुरू में बोला, क्यों है दोस्तों? पहली चीज़ दोस्तों जो हनी सिंह ने एक बात बोली है कि एक समय था जब मेरी ज़िंदगी में नाम आया, फेम आया, पैसा आया ना, मैंने भगवान पे विश्वास करना छोड़ दिया। मैंने कहा नहीं नहीं, जो हूँ मैं ही हूँ। बीच में मैं बीमार हुआ, ज़िंदगी में पेन आया, मैंने बहुत सैडनेस को देखा, ज़िंदगी नीचे की तरफ गई, सब कुछ सीना सीना हुआ मालूम लगने लगा, बिल्कुल लाइफ जीरो में चलेगी, नेगेटिविटीज़ में चलेगी, नशों की लत लग गई, माइंड बिल्कुल रुक सा गया। तब फील हुआ कि नहीं, जो है भगवान ही है, मैं कुछ भी नहीं हूँ। जी हनी सिंह ने खुद बोला है दोस्त। बहुत बहुत ही स्पिरिचुअल बात है दोस्तों। एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, ज़िंदगी में ना दोस्त हर किसी की लाइफ में एक फेज़ आता है जब ना वो एक बहुत ही ईगो में चला जाता है। वो कुछ भी हो सकता है दोस्तों, वो जवानी हो सकती है, वो कुछ हमें प्राप्त हो सकता है, हो सकता है हम एकदम से कुछ हासिल कर लें। दोस्तों ये पल होते हैं ना जहाँ पे हो सकता है इंसान नास्तिक हो जाए। इंसान हमेशा दोस्तों दो चीज़ों से नास्तिक होता है, या तो बहुत ज़्यादा खुशी से या फिर बहुत ज़्यादा दुख से। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनके जीवन में बहुत ज़्यादा दुख आ जाता है दोस्तों, वो नास्तिक हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं दोस्तों उनके जीवन में बहुत ज़्यादा सक्सेस आ जाती है, वो नास्तिक हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों इस घटना से जैसे हनी सिंह के जीवन में है ना, हम सीख सकते हैं कि दोस्तों सफलता कैसे भी हो, आज नहीं तो कल दोस्तों हर इंसान को वहां पहुंचना है, उसको फील होगा कि नहीं एक परम शक्ति है। यही हनी सिंह ने भी कहा कि एक परम शक्ति है, मैंने उसको फील किया। नेक्स्ट बात दोस्तों आप क्या सीख सकते हो, अगली बात दोस्तों उस podcast से आप सीखिए या फिर हनी सिंह की लाइफ से सीखिए कि जीवन में ना दोस्तों सक्सेस मिलेगी, नेम फेम भी मिल सकता है, लेकिन कभी भी ना दोस्तों उस चीज़ को ना संभालना सीखिए, नेगेटिविटीज़ में मत चली जाइए। हम दोस्तों जीवन में कितना भी ऊंचा चले जाएं, कितना भी पैसा हासिल कर लें दोस्तों, हम रहेंगे तो इंसान ही। बस दोस्तों भगवान तक पहुंचने की एक ही स्टेज है, वो है एनलाइटमेंट।
इसलिए दोस्तों जब हमें पदार्थ के जगत की चीज़ें मिले, हमें मटेरियल वर्ल्ड की चीज़ें मिले दोस्तों, हमें बहुत ज़्यादा ना हवा में नहीं आ जाना, अपने आप को बैलेंस रखना है दोस्तों। अगली बात दोस्तों कि मैं एक बात हमेशा बोलता हूँ कि तूफान हर किसी के जीवन में आते हैं, कोई बिखर जाता है, कोई निखर जाता है। दुख आएंगे दोस्तों, याद रखना, दुख ना आपको मैच्योर कर सकते हैं दोस्तों। दुख में जाओ तो आप पागल हो जाओगे, देवदास बन जाओगे दोस्तों, दारू पियोगे, शराब पियोगे ना, या फिर दोस्तों आप पॉजिटिव रास्तों पे आ जाओगे। उस इंटरव्यू सुनने के बाद दोस्तों मेरे को एक हनी सिंह की बहुत अच्छी बात लगी। उन्होंने कहा कि अब मैंने नशा छोड़ दिया है, मैं दारू नहीं पीता, मैं भोले का भक्त हो चुका हूँ, मैं परमात्मा के बहुत बहुत ज़्यादा विश्वास करता हूँ।
मैं भोले बाबा का भक्त हूँ बहुत ज़्यादा, गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक देव जी को बहुत मानता हूँ, सारे धर्मों में मानता हूँ, लेकिन भोले बाबा जी के साथ बहुत मेरा एक कनेक्शन है। उनको देख के, उनको ध्यान करके एक पावर आती है।
दोस्तों ये ना बहुत बहुत अच्छी बात है कि हनी सिंह के जीवन में दुख आया, वो ना और ज़्यादा बिगड़ नहीं गए। उन्होंने ये नहीं कहा कि सब बकवास है दोस्तों, उन्होंने अपने आप को संभाला, परमात्मा के रास्ते पे लौटे। अंत में दोस्तों मैं यही कहूँगा कि ना भगवान उनको शक्ति दे, वो अपने भीतर और पॉजिटिविटी लेके आए, अपने जो भी वो गाते हैं उसको और अच्छा बेहतर करें। दोस्तों आपके क्या विचार है इस podcast के बारे में, हनी सिंह के बारे में दोस्तों आपके क्या विचार हैं कि उनको क्या आपको लगता है कि उनको अपने गानों में या फिर किसी चीज़ में उनको इम्प्रूव करना चाहिए? दोस्तों ये podcast आप ज़रूर देखना, अपने विचार ज़रूर बताना कि आपके क्या विचार हैं दोस्तों। अगली वीडियो किस विषय पर होनी चाहिए वो दोस्तों ज़रूर बताना। और आपको ये मैं जो मैं थोड़ा सा एक कहूँ कि अपने जो मैंने विचार दिए ना इस विषय के ऊपर, आपको कैसे लगे दोस्तों इसको भी ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी को प्रणाम।